हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ एर हेटकॉर्टर इसलामबाद में तबदीली कमान की पुर्वकार तक्रीब एर मार्शल मुजाहिद अन्वर खान ने 20-22 वें चीफ की हैसियत से उहदा समाल लिया सुहेल अमान ने बैजिस लगाया और अलामती शम्शीर सौंपी जे-फ-17 थंडर तयारों की सुबक दूश सरबराख को सलामी पाकिस्तान का दिफा मजबूत पाक फजाया ने देश्चत गर्दी के खिलाफ जंग में कलीदी किरदार अदा किया एर फोर्स को जदीद तकाजों से हम आहंग किया जाएगा सुबक दो शेयर चीफ सुहेल अबान का तकरीफ से खिताब नकी बुला कतल केस राओ अनवार अदालत आजाए तहफुज मिल जाएगा चीफ जस्स की फिर पेशकर्ष आईजी सिंग को इन कैमरा ब्रीफिंग के लिए डेड़ बज़े बुला लिया निजी एलाइंज के हुकाम भी तलब सुप्रीम कोट ने हकूमत को विफाकी हस्पतालों में तकर्रूरियों से रोक दिया वजीर आजम के सेकेटरी और सेकेटरी कैड तलब पिंज का साफ सुत्रा शख्स चाहिए अक्रबा परवरी की बुन्याद पर तकर्रूरी नहीं होनी चाहिए चीफ जस्टिस का हुकम तुम आसिफ जर्दारी के पैरों में गिर गए आबिच शेर अली के मुखालफीन पर ताबर तोड हमले जर्दारी इमरान को करप्शन का बेताज बाच्शा करार दे दिया फर्याल तालपूर अर्बों रुपे करप्शन की सरगना है इक्तिदार किसको मिलेगा ये फैसला 22 करोड आवाम ने करना है स्टील मिल्स के मजदूरें और पी आई-ए के जो मुलादमीन है उनको हम यकीन दिलाना चाहते हैं कि ये जो दोनों कौमी इदारे हैं इनकी लंडा बादार में हम सेल नहीं होने देंगे बाबर आवां का एन ने 153 सेलेक्शन लड़ने का एलाम स्टील मिल्स और पी आई-ए को लंडा बाजार में फरोख्त नहीं होने देंगे रहनमा तहरीक इनसाफ की मीडिया से गुफ्ट गूँ एक शक्स के पीछे पार्टी को तबहा किया है अक्रबा परवरी निपर्टिसम इस पे तो पार्टी का आर्टी कल छे लगता है फारूक सतार ने एक शक्स की वज़ा से पार्टी को तबहा किया वसी मक्तर के लफजी वार पार्टी आईन की खिलाफ वर्जी पर सर्बराही से हटाया गया करप्शन मुल्क को दीमक की तरह चाट रही है नेब कौमी तरकी में हाइल नहीं मुल्की खुशाली जाती चीजों से बढ़कर अजीज होनी चाहिए चेर्मन नेब जस्टिस रेटार्ट जावेद इक्बाल का लाहॉर में खिता घरेली मुलाजमीन पर तशब्द लाहॉर हाई कोर्ट का पंजाब हकूमत को दो माह में कानून साजी का हुक्म अदालती कमिशन को दो हफ़तों में सिफारिशाद पेश करने का भी हुक्म सरगोदा के नवाही लाके कोट मिराना में एट्स पहलने के इनकिशाफाद पर थर्थली 204 मरीजों में ह-ई-वी की तश्दीर स्क्रीनिंग का दाइरा वसी करने का फैसला मैशत बेहतर होने लगी शरह नमू 6 पीसद तक पहुंच चुकी चोटी सनतों की तरकी के लिए इक्दामात तरजी मुख्तलिफ शौबों को इस्लामी फाइन्स की तरफ लाने की कोशिश शुरू कर दी मुशिर खजाना मिफ्ता इसमाईल का कराची में तकरीब से खिता मुलिटन में आपको खुश्याम अदेद कहते हैं स्यासी दरजा रारत आहस्ता आहस्ता बढ़ता चला जा रहा है और ऐसे में हम देख रहे हैं कि जो बयानात हैं उनमें भी तेजी और गर्मी आती जा रही है अब आबद शेर ली ने मुखालिफीन पर दाबर तोड हमले किये हैं उने कहा कि आसिफ जरदारी बड़े और इमरान खान चोटे चोर हैं वो बोले कि फरियाल तालपुर अर्बोर रुपे करप्शन की सरगना है वजिर मुम्लेकत ने भी कहा कि इक्तिदार किसको मिलेगा इसका फैसला 22 करोड आवाम ने करना है जबके सेनिट में जो हुआ वो सब के सामने है आसिफ अली जरदारी बड़े और इमरान खान चोटे चोर हैं जबके जो पीपल्स पार्टी की रहनमा है फरियाल तालपुर उन से मतालब बात करते हुए उन्हों ने कहा कि वो अर्बो रुपे की करॉप्शन की सरगना है दो हजार इठारा में जर्दारी गजचोर इमरान खान के साथ हम दोनों का हत्कड़ी लगाई है ये इमरान खान पशावर की जेल तुम्हारा इंतजार कर रही है जो 30 अर्ब रुपे की सीधी सीधी तुने किक बैक्स ली है ये मेट्रो से और अर्बो रुपे के पैसे तुम्हें एक अर्ब द्रकर लगाने में जो लिए है वो सीधा तुम्हारी जेम में गए अब इचे रिली को आपने सुना रहनुमा तहरी के इनसाफ बाबर आवान ये कहते हैं कि वो हल्का इन्ने 153 से एलेक्शन लडने जा रहे हैं उन्होंने ये भी कहा कि स्टील मिल्स और पी-ा-ई-ए को लंड़ा बाजार में फरोग्त नहीं होने देंगे पाकिस्तान स्टील मिल्स खर्बूर रुपे की है पी-ा-ई-ए कर्बूर रुपे की है इनको एक शेर के जो हुकमरान है उनमें से एक नाहल हो चुका दूसरा होने जा रहा है शाबाद श्रीफ उनको ये एक्तियार नहीं है कि वो किसी कीमत पे भी इनको फरोग्त कर सकें इसलिए अगर इनको अब बेचने की कोशिश की गई तो तहरी के इनसाफ रास्ता रुकेगी उसके साथ ही जो स्टील मिल्स के मजदूर हैं और पी आई ए के जो मुलादमीन हैं उनको हम यकीन दिलाना चाहते हैं कि ये जो दोनों कौमी इदारे हैं इनकी लंड़ा बादार में हम सेल नहीं होने देंगे मेर कराची वसी मक्तर ने कहा है कि फारुक सतार ने एक शक्स की वज़ा से पार्टी को तबाह किया पार्टी आईन के खिलावर्जी पर उन्हें सरबराही से हिटाया गया इसलिए अब वो इस्तिफा दें मुझे मश्वरा दे रहे हैं स्तिफा देने का अगर उस पर ये खुद अमल कर ले तो हमारी कर लेते तो हमारी पार्टी डिवाइड होने से बच जाती जिस एक शक्स के पीछे पार्टी को तबाह किया है अखरबा परवरी निपटिसम इस पर तो पार्टी का आटिकल छे लगता है मैं नाकाम नहीं हुआँ सरब रही मैं शिप्न में नाकाम नहीं हुआ इंस्टिल स्टॉग्लिए और आइंद बिवाट इस हुमन ली पॉसिब अगर आप तो नाकारूए हो किसलिए आपको विले बात करते हैं चेर्मन नैप की जो कहते हैं कि ये तास्थर गलत है के नैप कवमी तरकी में हाइल हो रहा है करप्सन मुलकोदीमक की तरह चाट रही है चेर्मन नैप जसिस रेटार जाविद अकबाल तकरीब से खताब कर रहे थे उनका कहना था के वो पूरी तरह कोशा है जो ह वो सका वो करेंगे उन्होंने कहा नैब इनसान दोस अदारा है और उनका मकसद करपसन का खात्मा है तकरीब से खताब करते हुए लहूर में वो खताब कर रहे थे जिस दोरान उन्होंने कहा कि ये तास्र किसी तोर पर दूस नहीं है कि नैब कौमी तरक्की में हाइल हो रहा ह अगर आज आप यहां से तैय करके जाएं कि जी आज के बाद लो तो कर्प्शन तो मेरा ख्याल है कि यह जो मैं आप के सामने आया हूँ यह मेरी बहुत बड़ी काम्याभी हो अधर सुप्रिम कोट ने हुकुमत को विफाकी अस्पितालों में तकरूरियों से रोक दिया है आहम केसिस की आज भी समात हुई और एक केस की समात के दौरान स्प्रीम कोट का कहना था कि विफाकी अस्पितालों में तकरूरियों ना की जाएं साथी साथ सुप्रिम कोट ने कहा कि जलसे में इंतजमात के लिए थो वजरा चले जाते हैं MNAS चले जाते हैं लेकिन अगर पार्लिमेंट को देखा जाए तो यहां पर कौरम पूरा नहीं होता। वो बोले कि इसलामबाद का सबसे बड़ा हस्पताल सरवरा से महरूम है। हकुमत को विफाकी हस्पतालों में तकरूरियों से रोक दिया गया है कि अब हुकुमत के सिर्फ और सिर्फ दो माह रहे गए हैं और जो नई हुकुमत आएगी वो तकरूरियों के मौामलात देख लेगी साथ ही चीफ जस्टिस ने ये भी कहा कि जब तक अदालत मुदाखलत ना करे तब तक कोई काम ही नहीं होता। एक और हम मौामले से मुटालिक आपको अपडेट करें सुप्रीम कोट में ओवर्सीज पाकिस्तानियों के शनाखती कार्ट फीस से मुटालिक केस की समात हुई और वजीर दाखला की अदम दस्तियावी के बाइस समात अब पीर तक के लिए मुलतवी कर दी गई है वजीर दाखला और सेकेटरी दाखला की तलबी का हुकम बरकरार रखा गया है इसे गबल आजी के रोज विफाकी वजीर दाखला एसर इकबाल को सुप्रेम कोट ने तलब किया था लेकिन वो पहुंच नहीं पाए जिसकी बिना पर समात पीर तक मुलतवी कर दी गई है इसी पर बात करेंगे है मान मुमान दे अदील वडाई चुपारे साथ मौजूद है अदील बताएगा वजीर दाखला तो नहीं पहुंचाए तो पहर अब क्या हो पुझारी किया अदालत ने जी वजीर दाखला की अदम दस्टेरी के पाइश समाती तक मुल्द भी कर दी गई और वजीर दाखला और सेक्रेटरी दाखला की तलभी का हुकम बरकरार है चीफ जर्सिस ने कहा कि क्यों ना हम एक कमिशन बना दें जो नादरा की जो समंदर पर पाकिस्तानी से मुतलिक जो मौमला है उसका जाइजा ले चीफ जर्सिस ने कहा कि सब के साथ जो है वो बराबरी की जाए इसने कबल जब इसके सिस्मात शुरू होई तो शेर्मैन नादरा पेश हुए और उनने बताया कि अभी तक काबीना की जानिब से इस मौमले की मन्जूरी नहीं दी गई जिसके बाद वजीर दाफला और सेक्रेटरी दाफला को तलब कर लिया गया इसके सिस्टिस ने कहा कि जो सब्सकेटी पाकिस्तानियों को मिल रही है वो तार्की ने वदन को भी मिलनी चाहिए बराबरी के कानून के लिए इसी समरी की जरूरत नहीं होती अदालत हुकम देगी तो अमल दरामत होगा विसके सिस्टिस की समाथ पीर्टा के लिए मुल्दवी कर दी गई है और इस पे कमिशन बनाने का इंदिया गया है और जो वजीर दाफला और सेक्रेटरी दाफला को सल्ब करने का हुकम है वो बरकरार है शुक्रिया आपका अदिल वड़ाईच पाक फजाया में कमान की तबदीली की पुर्वकार तकरीब हुई एर मार्शल मुजाहिद अन्वर खान ने बाइस में चीफ की हैसित से औहदा संभाल लिया है सुहेल अमान ने बैजस लगाए और अलामती शम्शीर भी उन्हें सौंपी इसके साथ साथ तकरीब में जे एफ सेवन्टी थंडर तयारों ने सलामी भी दी सुबक दोश सरबरा को तो ये एक पुर्वकार और मुक्तसर तकरीब थी जिसका हैवाल इस रिपोर्ट में जानिये जे एफ तंडर स्कॉर्डन ने साबग एरचीफ सुहेल अमान को सलामी दी सुहेल अमान ने एरचीफ मुजाहिद अन्वर खान को बैजस लगाए और हाथ में लाया एरचीफ सुहेल अमान ने एरचीफ मुजाहिद अन्वर खान को कमान की अलामती शम्शीर भी सौपी इससे कबल एरचीफ सुहेल अमान के एर हेड़ कौटर इसलामबाद पहुंचने पर एरचीफ मुजाहिद अन्वर खान ने उनका इस्तवाल किया एर्चीफ सहेल अमान को सलामी दी गई और सहेल अमान ने गार्ड आफ आउनर का मौाइना भी किया सुबदोश होने वाले एर्चीफ सहेल अमान ने अपने मुटसर खिताब में कहा कि पाक फजाया ने देश्टगर्दी के खिलाफ जंग में भी कलीदी किरदार अदा किया है पाकिस्तान अफ़ोस विविट अमान ने इस तवक्को का इसहार किया कि मुझाहिज अन्वर खान पी एएफ की शांदार रिवायात को बरकरार रखेंगे एर हेटकोर्टर असलामबाद में चेंज अफ कमांड की तक्राइब रखेंगे की तक्राइब कारेंगे की एक अफ़ोस विविटाद बरकार्टर असलामबाद में जितने तक्राइब